जय श्री कृष्णा। आज आपको नीम के विषय में बताएँगे, नीम ke fayde और नुकसान के विषय में बताएँगे। हमारे धर्मशास्त्र में मंत्र चिकित्सा, मंत्र विधान, मंत्र सिद्धि तो है ही है, साथ में आयुर्वेद चिकित्सा भी है। आयुर्वेद का बहुत बड़ा शास्त्र है आयुर्वेद शास्त्र, जिसे चरक संहिता के नाम से आप लोग जानते हैं। महर्षि चरक के द्वारा ये जो है निर्मित है, यानी उनके द्वारा रचना किया गया है। उसमें से महर्षि पतंजलि का भी बहुत सारे शास्त्र लिखे गए हैं, उनका भी व्याख्यान उसमें साथ साथ है ही है। अगर आपको जड़ी बूटियों के विषय में जानना है, जैसे अश्वगंधा, शतावर, सफ़ेद मुसली, कौंच के बीज, अंकोल के तेल, बरगद, पीपल, नीम, ये सब जो जड़ी बूटी हैं, शहद कैसे काम करते हैं, घी कैसे काम करता है, अजवाइन कैसे काम, जैसे घरेलू चिकित्सा थोड़े थोड़े जो बीमारी हैं उन सब के विषय में इसमें विस्तृत से बताया गया है। इनमें से एक विषय मैं लेकर के आया हूँ, neem ke fayde. नीम करीब सौ से अधिक बीमारियों में काम करता है। नीम का पत्ता बड़ा ही गुणकारी है। तो कैसे आपको सेवन करना है, कौन-कौन सी बीमारी में आप को काम देगा, यह वीडियो में आप जान लीजिए। इसलिए वीडियो को अंत तक देखिए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अन्य लोगों में भी वीडियो को शेयर करें। अगर आपके मुंह से दुर्गंध आती हो, बहुत ज़्यादा, कभी किसी के मुंह से दुर्गंध आता है ना, अगर दुर्गंध आपके मुंह से आती हो तो रोज़ सुबह आ, जो है आ, कुल्ला करके बासी मुँह नीम के पांच पत्ते एक महीने तक सेवन करने से मुंह की गंध चली जाती है। साथ ही अगर आपके आ, कोई शरीर में दाने निकलते हों, कई दिनों से वो समाप्त नहीं हो रहे हों, तो आपको करना क्या है, सुबह और शाम पाँच पाँच पत्ते आपको खाने हैं। सुबह और शाम पाँच पाँच पत्ते आपको खाने हैं। साथ ही आपको नीम के करीब पच्चीस तीस पत्ते लेने हैं और पानी में उबालने हैं। खूब अच्छे से उबल जाए, इसके बाद पानी को छानना है। उसी पानी में कपूर डाल करके और हल्का सा कड़वा तेल आप अपने शरीर पर लगा लीजिए। इसके बाद अच्छे साबुन से स्नान कर लीजिए। तो जो फोड़े फुंसी या कोई जो है अन्य स्किन प्रॉब्लम होगी वह भी दूर हो जाएगा। इसके बाद अगर पेट में आप की कोई समस्या हो, लीवर डैमेज हो, कोई दिक्कत हो, तो आपको क्या करना है, ये मैं आपको उसी शास्त्र से बता रहा हूँ, जो चरक संहिता है उसी से बता रहा हूँ। मुझे लगा कि मंत्र के साथ साथ में आपको आयुर्वेद का ज्ञान होना चाहिए, क्योंकि बड़े-बड़े महर्षियों का कहना है व्यक्ति को अपने शरीर का वैद्य स्वयं बनना चाहिए, उसे क्या खाना है क्या नहीं खाना है। अगर वो अपने शरीर का वैद्य स्वयं नहीं बनेगा तो डॉक्टर पर ज़्यादा निर्भर नहीं रहना चाहिए। जब आपके ऊपर से समझ लीजिए पानी निकल जाए, आपके बस की बात ना रहे, तब डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए।
तो आपको क्या करना है कि नीम को पीस लेना है अच्छे से, पानी डाल डाल के, उसका रांग सुबह करीब एक ढक्कन पीना है, यानी दस एम एल आपको पीना है। कई दिनों तक सेवन करने से, चालीस पचास दिनों तक सेवन करने से लीवर की कैसी भी समस्या क्यों ना हो, वह समस्या जड़ से खत्म कर देगी। तो नीम में इतना गुण है। नीम के विषय में आप जानते होंगे, नीम का मैंने एक स्टेटस लगा भी दिया है सामने थंबनेल उसका पत्ती। तो नीम में बहुत सारे गुण हैं। वैसे आप स्वस्थ रहना चाहते हैं तब भी प्रातःकाल ब्रह्म मुहूर्त में उठ करके स्नान ध्यान करके आप बासी मुँह जो है कुछ ना खाए पिए, खाली पेट, मतलब बासी मुँह का मतलब खाली पेट, आप उसे पाँच पत्ता, दो पत्ता, एक पत्ता, बस स्टार्टिंग से आप एक पत्ते से शुरू कीजिए और बीस पच्चीस पत्ते तक जाइए। खाने से आपको किसी प्रकार के कोई अन्य रोग आपके शरीर में लग ही नहीं सकते। तो आशा करता हूँ यह वीडियो आपको पसंद।